एवरीवन, dailygrow यूट्यूब चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। Module7 vidyalaya adharitankalan, इसकी गतिविधि एक के बारे में हम लोग इसमें परिचित होंगे। साथ ही nishtha training और जो भी दीक्षा ऐप पर चल रही हैं, इनसे संबंधित इम्पोर्टेंट लिंक्स आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। और साथ ही आप हमारे Telegram channel जरूर ज्वाइन कर लें, जिसका लिंक भी आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, क्योंकि वहाँ पर इम्पोर्टेंट पीडीएफ्स, आदेश और इम्पोर्टेंट इन्फॉर्मेशन समय समय पर आपको मिलती रहती है। तो शुरू करते हैं आज का वीडियो Module7 आ, शुरू से देखते हैं। और उसके बाद में इसका आ, जो डायरी है, प्रशिक्षण डायरी है, उसको भी शॉर्ट नोट करने का प्रयास हम कर रहे हैं। उसका अलग से आपको वीडियो बहुत जल्द मिल जाएगा। इस वीडियो को शुरू करते हैं। Hello everyone, DailyGrow YouTube channel में आपका एक बार फिर से स्वागत है। इस वीडियो हम लोग देखेंगे Module7 और Module7 के अंतर्गत जो vidyalayadharitankalan है, यानी कि स्कूल बेस्ड असेसमेंट, तो उसका उद्देश्य क्या है और गतिविधि एक तक हम लोग इसमें देखेंगे क्या क्या आवश्यकता है और किस प्रकार से हमें इस प्रशिक्षण को पूरा करना चाहिए, क्या इसके मायने हैं और क्या हमें किस प्रकार से अपने विद्यालय में से अप्लाई करना है और कैसे इससे हमें आउटकम प्राप्त करना है। तो इसलिए इस वीडियो को पूरा आप ज़रूर देखें बिना स्किप किए। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले उद्देश्य देख लेते हैं। इस मॉड्यूल के जो मकसद है, मुख्य उद्देश्य है, उसको समझने का प्रयास करते हैं। तो जो इस ट्रेनिंग का उद्देश्य है वो है vidyalayadharitankalan की उत्पत्ति और महत्व को समझाना। किस प्रकार से उत्पत्ति और महत्व के बारे में इसमें समझाया गया उसका प्रयास करेंगे। और उसके बाद में आकलन के लिए शिक्षार्थी केंद्रित दृष्टिकोण से परिचित होना, ये बहुत ही महत्वपूर्ण पॉइंट है, क्योंकि जो दृष्टिकोण हमारा होना चाहिए वो शिक्षार्थी के केंद्र मानकर होना चाहिए, ना कि टीचर को केंद्र मानकर। अकॉर्डिंग टू स्टूडेंट हमें आकलन करना है। और नेक्स्ट पॉइंट है वो है आकलन प्रक्रियाओं के साथ शिक्षण अधिगम प्रक्रिया के एकीकरण की सुविधा पाने में। और नेक्स्ट है आकलन के उद्देश्य से प्रासंगिक विषय क्षेत्रों में संदर्भ आधारित उदाहरण विकसित करने में। तो ये आकलन के चार बिंदु उद्देश्य, चार बिंदु पॉइंट्स के उद्देश्य हैं। इसके बाद में हम नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं। इसको पढ़ने के बाद में जैसे ही आप उसे ऊपर स्क्रॉल कर लेंगे। और एक बार बताना चाहूँगा कि आप इसमें पर्याप्त टाइम देने के बाद प्रशिक्षण को आगे बढ़ाएं, पर्याप्त इसमें टाइम दें, आप स्किप ना करें, जल्दी बिल्कुल भी ना करें। तो यहाँ से हम नेक्स्ट बटन पर क्लिक करते हैं। जैसे नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से एक नया वीडियो यहाँ से ओपन होगा। सामग्री की रूपरेखा, इस पर हम क्लिक करते हैं प्ले पर, तो ये प्ले होगा और ये प्ले होना प्रारंभ हो गया है, लोड हो रहा है। इसका जो लेक्चर है तो ये इस प्रकार से लोड हो जाता है। अब इसमें चार पॉइंट हैं, इन चार पॉइंट को देखते हैं। विद्यालय आधारित आकलन S B A school based assessment की अवधारणा और आकलन क्या, क्यों, कैसे, तीन पॉइंटों पर डिपेंड करेगा। उसके बाद में सीखने के प्रतिफल, आकलन के मापदंड, और इसके बाद में है S B A, S B A के लिए आकलन कार्य नीति। तो देखते हैं नीचे इसमें क्या पॉइंट हैं। तो इसमें पॉइंट हैं व्यक्तिगत सीखने के आकलन, समूह में सीखने आकलन, रूब्रिक्स क्या है, ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो रूब्रिक्स की यहाँ पर बात की गई है। इसको बहुत अच्छे से समझना पड़ेगा क्योंकि इसी पे आधारित यहाँ पे जो अंतिम प्रश्नोत्तरी होगी उसमें भी इसका प्रयोग है। उसके बाद में है सहकर्मी का आकलन, सहकर्मी का आकलन, उसके बाद में स्व आकलन, उसके बाद पोर्टफोलियो, फिर लिखित परीक्षा। ये पॉइंट्स इतने हैं और इतने सभी पॉइंट्स महत्वपूर्ण हैं जिन पर इस प्रशिक्षण के दौरान चर्चा करी की, की जानी है। उसके बाद रिकॉर्डिंग और रिपोर्टिंग, रिकॉर्डिंग और रिपोर्टिंग, इन पांचों पॉइंट को समझना बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो अब ये पेज हमारा हो गया, इसको स्क्रॉल अप करते हैं तो ऊपर करते हैं, जैसे ही फिर से एक नेक्स्ट का बटन आएगा, इस नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही क्लिक करेंगे तो वैसे ही हमारा फिर से एक वीडियो आया, vidyalayadharitankalan एस बी ए का परिचय, इसको हम प्ले करते हैं। तो ये प्ले हो रहा है कंटेंट। तो ये इस प्रकार से दो मिनट पचपन सेकंड का वीडियो है।
में रुचि रखते हैं। हम गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान कैसे कर सकते हैं, यह।
तो अभी वीडियो देखा हमने, दो मिनट पचपन सेकंड का था। अब नेक्स्ट पर फिर से क्लिक करते हैं और इस वीडियो का जो लेक्चर है वो हमें देखने को मिलेगा। तो इस लेक्चर को हम लोग कोशिश करेंगे कि पढ़ा जाए, समझा जाए। एक पेज का लेक्चर है और थोड़ा जल्दी कोशिश करेंगे इसको पढ़ने में। वैसे तो जो भी ये प्रतिलिपि है वीडियो की, वह वीडियो में जो बताया गया वही वीडियो का इसके ये हिस्सा है। प्रिय साथियों, हम सभी माता पिता, शिक्षक बच्चों की गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करने में रुचि रखते हैं। हम गुणवत्तापूर्ण शिक्षा कैसे प्रदान कर सकते हैं, यह एक महत्वपूर्ण सवाल है। हम सभी जानते हैं कि तिमाही, छमाही और वार्षिक परीक्षाओं में छात्रों के प्रदर्शन के आधार पर उनका आकलन का निर्णय लिया जाता है। वहीं सतत और व्यापक आकलन छात्रों को समग्र और निरंतर प्रक्रिया प्रतिक्रिया, फीडबैक जिसे कहते हैं, प्रदान करने के लिए आयोजित किया जाता है। vidyalayadharitankalan इससे भी एक कदम आगे की प्रक्रिया है जो शिक्षकों और विद्यालयों को अवसर और अधिकार प्रदान करता है ताकि वे छात्रों की आवश्यकताओं, उनकी क्षमताओं और विद्यालयों की आवश्यकताओं के आधार पर अपना स्वयं का आकलन भी कर सकें। इसमें हम छात्रों को तत्काल और नियमित प्रतिक्रिया फीडबैक प्रदान कर सकते हैं ताकि उनके प्रदर्शन में लगातार सुधार हो सके। इस तरह की नियमित प्रतिक्रिया से छात्रों को न केवल उनके शैक्षणिक बल्कि विभिन्न क्षेत्रों में प्रदर्शन सुधारने में भी मदद मिलती है। वो चाहे इक्कीसवीं सदी के कौशल हों, खेलकूद हों या संगीत हों।
vidyalayadharitankalan में हम कई नवीन व रोचक उपकरणों और तकनीकियों का उपयोग कर सकते हैं। vidyalayadharitankalan की कार्यनीतियों को सीखने के प्रतिफलों से जोड़ भी जोड़ा जाता है, जिन्हें विद्यालयी शिक्षा के प्रारंभिक और माध्यमिक चरणों में विभिन्न वर्गों के लिए परिभाषित किया गया है। इस तरह हम एक विशिष्ट लक्ष्य प्रदान कर सकते हैं जिसे छात्रों को हर कक्षा में प्राप्त करना होगा, क्योंकि छात्रों को गुणात्मक प्रतिक्रिया यानी कि फीडबैक प्रदान की जाती है। इससे उन्हें अपनी पढ़ाई में सुधार करने में मदद मिलेगी। vidyalayadharitankalan को प्रभावी ढंग से लागू करने के लिए यह आवश्यक है कि समुदाय, माता-पिता और शिक्षक एक साथ आएं और छात्रों का सहयोग करें। तो ये था ये प्रतिलिपि वीडियो को। अब नेक्स्ट आगे चलते हैं, हम इस पर क्लिक करते हैं और क्लिक करने के बाद में फिर से देखते हैं क्या इसमें प्ले होता है। तो ये फिर से स्वयं करें, तो स्वयं करें गतिविधि एक है और इसमें देखते हैं क्या ओपन होता है ये। तो इसको हम लोग समझेंगे थोड़ा। आज संकेत दें, ये गतिविधि एक है। संकेत दें कि निम्नलिखित में से कौन से आकलन कार्य औपचारिक और अनौपचारिक रूप से माने जा सकते हैं। प्रत्येक स्थिति का जवाब देते हुए कारण भी बताएं। पहले को आपके लिए एक उदाहरण के तौर पर तैयार किया गया है। जब तालिका पूरी कर लें तब सोचें कि आप एक प्रशिक्षक और केआरपी के रूप में शिक्षकों को कैसे समझाएंगे। इससे स्वाभाविक रूप से विभिन्न प्रकार के आकलन के बीच अंतर पर एक स्वस्थ चर्चा भी हो जाती है। उसके बाद में आकलन का कार्य, आकलन की प्रकृति और कारण। जैसे पहला कार्य है, शिक्षक ने घर का कार्य जिसे होमवर्क कहते हैं जांचा पर निशान नहीं लगाए। तो आकलन की प्रकृति क्या हुई, अनौपचारिक हुई। कारण क्या है, शिक्षक केवल यह देख रहा है कि छात्र रोज घर का कार्य होमवर्क पूरा करता है, लेकिन ये नहीं देख रहा है कि वो सही कर रहा है ये गलत कर रहा है। उसके बाद दूसरा नेक्स्ट पॉइंट है, इसी कक्षा में परीक्षा, जो परीक्षा शिक्षा शिक्षार्थियों को पहले से सूचित किया जा रहा है कि वह कब होगी। तो ये क्या है, औपचारिक है या अनौपचारिक है, उसके बारे में लिखना है, उसके बाद में कारण बताना है। तो इस प्रकार से ये जो पॉइंट्स हैं इनको आप लिख करके।